नहीं देखना चाहते हैं वो टीवी में फोन में देखें हैं हम पुछ नहीं कर सकते। उनको सोशल मीडिया पर काफी ट्रोल भी किया था। इसके बाद अपने हाल के एक इंटर्वीव में विजे देवर कोंडा ने एक बार इस बारे में बात करते हुए कहा कि उनको इन सब बातों से डर नहीं लगता। मुझे उन दर्शकों की जरूरत है। जब तक हमारे पास ये लोग है तब तक किसी बात की चिंता नहीं है। लाइगर हीरो ने आगे बात करते हुए कहा कि जब हम धर्म के अनुसार रहते हैं तो हमें दूसरों की फिक्र करने की जरूरत नहीं है। मुझे कोई डर नहीं है और मैं जानता हूँ कि पूरी मानदारी से हमने इसे किया है। हम सब इसी देश से हैं और हम सम जानते हैं कि हम अपने लोगों और देश के लिए कितना कुछ करते हैं। हम उस बैच से नहीं है जो कंप्यूटर के सामने बैट कर ट्वेट करता है। अगर कुछ होता है तो हम सबसे पहले कदम बढ़ाते हैं। बतादे कि विजे और अनन्या की इस फिल्म का ट्रेलर कुछ समय पहले ही रिलीज कर दिया था जिसको खूब पसंद भी किया गया था। साउट एक्टर की ये हाजर जवाबी बॉयकॉट गैंग के लिए काफी घातक साबित हो रही है। ट्विटर पर रियक्शन्स देख कर लग रहा है कि बॉयकॉट गैंग को एक्टर के अलफाज काफी चुब रहे हैं। एक ट्विटर हैंडल से लिखा गया यही समय है हमें अपनी पावर दिखाने का इनका घमन और ये रवया देख का यही लगता है कि अब इस घमन को तोड़ने की जरूरत है। का बुरा नहीं किया। उन्होंने एक चैरटी शुरू की और कोविट के दौरान हर जारों लोगों की मदद की। दूसरों के जिंदगी खराब करने की कोशिश ना करे। आप साउथ एक्टर विजे देवर कॉंडा के इस बयान को कैसे देखते हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए। हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें बाल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर्ज जरूरी वाइरल खबर आप तक पहुंचती रहें।